अब देख लेते हैं, वर्किंग्ग ये सारी चीज देख लिए, कौन-कौन से पार्ट से हैं मैंने सब के बारे मां बता दिया, ये हेंड कंट्रोल लिवर है, ड्रायवर के पास लगा रहता है, इसका काम है सिर्फ पार्किंग ब्रेक में, वो इसके बात बताऊंगा, पार्कि सिस्टम प्रोटक्ट्ट्छन वाल्ब सिस्टम प्रोटक्ट्छन वाल्ब ने as per manufacturer जितना हवा का दाब इन टैंकों में होना चाय यई उतनी ही हवा ये वहाँ इन टैंकों में भीजेगा उस से ज्दा होने पर ये जो regulator है system protection valve इसके उपर एक adjusting screw होता है जो lock किया रहता है उसको एगर 120 PSI पे lock किया है तो 120 pressure होते ही वो बाकी को release करतेगा अगर 10 बार का pressure है तो 10 बार का pressure जैसे ही pressure gauge हो में सब जगा maintain हो गया तो वो उसको cut कर देगा clear है ये काम है system protection valve का उसके बाद दो circuit यूच किये जाते primary circuit और दूसरा secondary circuit primary circuit बोल सकते है rear brake chambers के लिए और secondary circuit front brake chambers के लिए अब ये जो compressed air इन में बंद है इन में रखी हुई है collect करके रखी हुई है यहाँ से ये हवा गई सीधे पहले pressure gauge में ताकि driver उस चीज को monitor करे कियस pressure पूरा है फिर यहाँ से गई है steel के मजबूत pipeों के द्वारा brake valve dual brake valve में dual brake valve driver के foot pedal के नीचे लगा हुआ रहता है यानि ये जो dual brake valve है इसको operate करना जब driver को brake लगानी है वहान की गती धीमी करनी है या रोकना है तभी वो उस foot pedal को press करता है तब जब ये foot pedal को press करता है तभी यहाँ से इन हवा के रास्ते खुलते हैं आगे को जाने के लिए जब तक ये foot pedal दबा हुआ नहीं है ऐसी स्थिती में हवा dual brake valve के inlet port तक आई हुई है पर dual brake valve के valve में लगे हुए जो inlet exhaust valve है piston है उन लोगों ने ये वाला रास्ता बंद किया है हवा यहाँ तक है इसके पीछे है मगर अभी यहाँ आगे की तरफ नहीं गई है वो brake chambers में तब तक नहीं जाएगी जब तक की foot pedal को दबाया नहीं जाएगा इतनी बात समझ में आ गई यहीं से एक connection जा रहा है stop light switch के लिए और horn के लिए भी जो pressure horn है तो अब यह dual brake valve होता कैसा है इसको देखते हैं अब जब हवा compressed air air tank से brake valve तक हमेशा आई भी है लेकिन वो front brake chamber single dive round rear brake chamber double dive round यानि एक spring brake chamber है और एक service brake chamber है दो तरह के इसमें brake chamber है rear वाले में यह तभी जाएगी हवा यहां तक जबकि यह brake valve actuate होगा brake valve की आंतरिक शंगरचना यह है जिसमें air inlet primary circuit air inlet secondary circuit उसी तरह से air delivery primary circuit और air delivery secondary circuit के लिए अलग-अलग metal के pipe के हैं साथ ही एक pipe गया है stop light switch के को actuate करने के लिए stop light switch एक डाइफ्राम दो पॉइंट जब हवा का pressure पीछे से पड़ता है वो पॉइंट सिपक के पीछे बत्ती जलनी शुरू हो जाती है ताकि पीछे से आने वाले वाहन को पता चल जाता है कि आगे वाला वाहन break ले रहा है वो रुखने की कोशिस कर रहा है ताकि वो अपनी दिशा बदल ले या फिर अपनी गति को भी दीमा कर ले तो इसके जो main main component है वो इस तरह से है सबसे जो उपर वाला हिस्सा होता है वो कहलाता है break, paddle या tradle आरी बात समझना है break, paddle या tradle जो की pivot होता है उसमें एक roller है वो नीचे plunger को दबाता है इसके उपर plunger है फिर उसके बाद primary piston है graduated spring है और बहुत सारी चीज़ें है अपर दिया ऐसे break valve को तो applied force जो भी लगेगा वो इधर लगेगा यहाँ एक plunger है यह graduated spring है यह primary piston है और दूसरा है secondary piston और इस piston को return करने के लिए piston returning spring है exhaust valve यह stop light switch के लिए तो brake chambers यह दूसरे किस्म का brake valve है brake valve कई पर करके है ठीक है इसमें air inlet यहाँ से दिया गया है आगे जाकर जब foot pedal दबाएगा तो यह plunger नीचे को आएगा यह spring सिकुडेगी फिर यह आकर नीचे वाले piston को खोलेगा वो piston जब piston नीचे को आएगा तो यह inlet valve को अपनी seat से हटा देगा जब यह नीचे आजाएगा तो जो भी हवा का pressure इदार आया है वो इस रास्ते से एक air जो stop light switch के ले गया और दूसरा गया air brake chambers के लिए आगे से फिर वो bifurcate हो गया दो अगले पईयों के लिए दो पिछले पईयों के लिए इन में थोड़ा खत्रा था कोई भी एक pipe leak हो जाने से पूरा system leak हो जाता है पूरा system fail हो जाता है इसलिए इसके स्थान पर अब वो dual brake valve लगा जाते हैं ताकि front circuit अलग और rear circuit अलग यानि एक primary circuit और दूसरा secondary circuit अब उसमें क्या है कि दो primary circuit के लिए air inlet और दूसरा air delivery port यहाँ secondary circuit का air inlet और दूसरा delivery port तो यहाँ एक piston से काम चल रहा है वहाँ दो piston है अब वाला चित्र निकालो तीन position हैं दिखाई गई हैं इसकी तीन position हैं पहला released position यानि brake pedal पर कोई दबाव नहीं है दूसरा brake pedal पर हलका सा दबाव है पर वहाँ holding position में है और तीसरी position है applied position applied position में primary and secondary circuit दोनु जगा को हवा जा रही है अब यह खुलता कैसे हैं अभी थोड़ी देर पहले जो यहाँ पर चित्र लगाया था उसमें पैडल के साथ लगा हुआ roller और एक plunger जब पैडल को दबाया roller ने plunger को दबाया plunger ने उस graduated spring को दबा के primary piston को दबाता है primary piston जब नीचे की तरफ को आ रहा है तो वह exhaust port को इसका बंद कर दे रहा है और inlet port को खोल दे रहा है exhaust port का मतलब यह delivery port नहीं है exhaust port वह port है जब break release कर दे आ जाएगा तो system की हवा उस रास्ते से वायू मंडल में विक्षेपित हो जाएगी वह आला exhaust port है और जहां यह वाला port है delivery port जो की जारा सीधे इन spring brake actuators को एक front को और दूसरा rear को rear में दो pipe जा रहे हैं एक इदर से यह service port है और यह spring port है इस पे बाद में आएंगे आगे अब जब यह वाल्व नीचे की तरफ आया इसने पहले उपर वाले exhaust port को बंद किया और primary circuit के लिए हवा को खोल दिया और दबा नीचे आया relay piston को चलाया relay piston ने secondary circuit के exhaust port को बंद करके inlet port को खोल दिया और जो tank की हवा है अब सीधे वो spring brake actuators की तरफ चली गई साथी एक pipeline और गई है जो की सीधे एक diaphragm को actuate कर रही है और stop light switch को जला रही है clear है अब जब वो pressurized air pipe के थुरू front chamber में पहुंचती है तो यहाँ पर यह देखो airline यहाँ connect हुई जब वो compressed air इसके उपर आई तो उसने इस pressure plate या diaphragm को फूला दिया फूलाने से यह spring security और इसके साथ ही लगी वी है जो piston है और piston के साथ ही लगा हुआ यह diaphragm है यह piston के साथ ही लगा हुआ यह जब diaphragm फूला इसने इस push road को बाहर की तरफ निकाल दिया और push road ने जब बाहर की तरफ को निकली तो उसने slick adjuster को हिला दिया slick adjuster सीधा था उसको टेड़ा कर दिया तो उसके साथ लगी वी जो rod है वो भी उसमें एक torque generate हुआ rod घूमी जिससे S came घूम गई और brake screw को उसने फैला दिया ठीक है यह है front brake actuator single chamber single chamber ही होता है इस diaphragm के उपर दबाव पढ़ने से इसने spring को दबाते हुई यह push rod बाहर की तरफ को निगली और इसने slick adjuster को actuate किया slick adjuster के घूमते ही जो नीचे उसके साथ came soft लगी वी है जिसके एक कोने में S came लगी है वो S इसलिए है क्योंकि वो दोनु brake screw के roller पे fit है और वो came घूमी तो brake screw फैल गए अब driver ने यहां से ठीक time पर क्योंकि चारों पईये एक साथ रुकने चाहिए चारों पईयों में एक साथ brake force मिलना चाहिए चारों पईयों की brake lining की setting drum के साथ as per manufacturer होनी चाहिए यदि उनमें जरा साब भी अंतर होगा तो vehicle pull to any side any side जो कम होगा वो brake पहले पकड़ लेगा और वहां उसी की दीशा की तरफ को turn कर लेगा मान लिया left wheel lock हो गया तो वहां कहां को turn करेगा left की तरफ ही turn करेगा क्योंकि यह रुक गया है और right wheel चल रहा है इस वज़े से वो directional stability अपनी खो देगा इसलिए जरूरी है कि brake बिलकुल हमेशा सही adjust करने चाहिए जो drum और सू के बीच का gap है वहां as per manufacturer होना चाहिए understand तो जब फ्रेंट ब्रेक तो यह single chamber है actuate हो गया अभी यहां से एक port से हमेशा हवा इदर जाकर इस spring को दबाई रखती है इस chamber में हमेशा pressure बना हुआ रहता है spring chamber में इसके कारण यह spring दबी भी रहती है इस spring का अभी कुछ काम नहीं है यह release position में है अगर यह spring यहां हवा कम हो जाएगी इस diaphragm के उपर से हवा का दाप कम हो जाएगा तो यह वाली spring अपनी ताकत से फैलेगी और जब यह फैलेगी तो यह slake adjuster को move कर देगी यह push rod बाहर निकल जाएगी और break लग जाएगे यह fail safe जैसे pressure down हुआ यह spring फैली और इसने push rod को आगे धकेल दिया और break apply कर दिये समझें यह कब होगा जब यहां का air pressure सूनी हो जाएगा या वो 6 बार से नीचे हो जाएगा अलग-अलग setting होती है 4 बार, 6 बार जैसा manufacturer के हिसाब से उसने जैसे इसकी setting कर रखे उस हिसाब से यह काम करता है परन्तु normal position में service time पर इस service port के रास्ते इसी brake valve से जब brake valve ने यहां रास्ता खोला primary circuit का तो उसका primary air delivery port के रास्ते से हवा आई service port के अंदर इसने यहां पर धकेला डायफराम को फूलाया और इस डायफराम ने इस slake adjuster को बाहर निकाल दिया और सॉरी इस push rod को बाहर निकाल दिया और push rod ने slake adjuster को move कर लिया यहनि फ्रंट और rear में एक साथ हवा पहुँची हवा ने इस डायफराम पर दबाव डालके इस push rod को बाहर की तरफ को निकालके slake adjuster को move कर दिया slake adjuster ने S game को घुमा दिया और break सू फैल के break लग जाते हैं अब जैसे ही break pedal से पैर हटा लेता है driver break के उपर से भार हट गया तो यह जो spring हैं लगी वही हैं यह springों में जो energy store थी वो release भी springs ने सारे pistonों को primary piston को भी और relay piston को भी अपनी जगा पर ले आया जिससे की inlet valve इसके बंद हो गए मगर इसके exhaust port खुल गए जो system में हवा गई थी वो सब उस exhaust port से release हो जाती है परन्तु rear और front के जो brake chambers में हवा चली गई है उसको quick relief करने के लिए क्योंकि जब हवा का pressure कम हो जाता है तो उसकी धीरे धीरे velocity भी कम हो जाती है जब velocity कम हो जाती तो time lag होता है उस दोरान brake पकड़ सकते हैं dragging हो सकती है इसलिए front के लिए भी और rear के लिए भी quick relief valve लगा जाते हैं क्या लगा जाते हैं quick relief valve quick relief valve कैसे काम करते हैं यह अभी देखते हैं अब एर ब्रेक सिस्टम का brake लग गए diaphragm फैल गई push rod ने आगे जाके slick adjuster को actuate कर दिया और केम घूम के brake को फैला दिया अब driver ने foot pedal से पैर अटा दिया तो जो हवा system में गई हुई है वो इस रास्ते से वापस brake valve की तरफ चली गई लेकिन जब brake apply किया जाता है यहाँ पर एक चीज ध्यान रखना जितना quick response brake को लगने के लिए होना चाहिए उतना ही quick response driver के foot pedal से पैर हटाते ही brake छोड भी देने चाहिए केम अपनी जग़ब पर वापस आ जानी चाहिए neutral position पर और brake so शिकूड जाने चाहिए किजी भी तरह का drag नहीं होना चाहिए जब system में हवा आ रही है यहाँ पर यह spring loaded valve भी एक ball भी हो सकती है और एक mushroom valve भी हो सकता है जब हवा यहां से आ रही है तो इसके उपर दबाव पड़ता है और यह valve exhaust port को बंद कर देता है और वो हवा front के left brake chamber और right brake chamber की तरह चली जाती है यहाँ यह exhaust port भी बंद है कहीं से कोई तक leak नहीं है पूरा system क्या है air tight है कहीं से भी हवा leak नहीं हो सकती यह brake लग गए तो जब यह इसके उपर दबाव पड़ता है यह नीचे आता है यह पहले ऐसा और फिर ऐसा flex हो जाता है जब यहां से हवा आती है हवा के दाप के काराण यह एक तो अपनी seat पर बैठ गया और उसके बाद यह उपर से थोड़ा सा flex हो गया ताकि किसी भी हालत में हवा इस exhaust port से बाहर ना निकले और जैसे यह नीचे आके इसने exhaust port को बंद कर दिया हवा इदर से चली गई अब क्या होता है पैडल से पैर हटा दिया यहां के हवा वापस निकल गई और जो इदर हवा गई थी वो वापस आ रही है जब यहां के हवा निकली तो इसके उपर से दबाव कम हो गया कम होते ही यह जो यह flex हुआ है खड़ा हो गया और यहां के हवा के दबाव और उपर के spring tension से यह चला जाता है ऐसे यहां हो जाता है बंद और यह वाला port खुलके रास्ते से बाहर निकल जाता है समझ में आरी बात जब इसके उपर दबाव बना तो यह इसने जाके पहले रास्ता रोका और हवा का pressure बना तो इसके कोने flex हो गए rubber के हैं flex हो के इसने इसको बंद करा और दोनों brake chamber को चला गया पर जब आप जैसे foot pedal से pair अटाया तो यह तो चले गए सीधे वो exhaust port से exhaust होने के लिए तो जो air का pressure यहां था इसके उपर पड़ा हुआ वो इससे release हुआ तो वालब उपर को उठा यहां से आने वाली हवा इधर से बाहर escape हो गई इस रास्ते से बाहर निकल गई और यह वालब आगे जाकर इसने फिर उस रास्ते को बंद कर दिया में को अब जब भी brake pedal धबेगा तभी यहां air pressure आएगा और जैसी brake pedal छोड़ा तो यहां से यह वापस चला गया यह इसलिए किया जाता है ताक कि जल्दी से जल्दी brake drum को छोड़ दें और पईया गूमने के लिए rolling के लिए free हो जाए अन्य था फिर वो drag करेगा यह front के लिए भी और rear के लिए भी दोनु जगा यह होते हैं इनकी क्षमता अलग हो सकती है इनका construction अलग हो सकता है मगर कार्य से दानत है एक ही है ठीक है So it's enough for the day Have a great day